हम लोग जो है system of particles and rotational dynamics वाला chapter कर रहे थे उसमें हमने बहुत कुछ बातें कर ली थी moment of inertia discuss कर रहे थे moment of inertia में हमने ring, disc and rod इसको derive कर लिया था मैंने आप से कहा था कि hollow spherical cell और solid sphere इन दोनों के derivation हम करेंगे और बाकी चीजों के हम derivation नहीं करेंगे तो देखिए मैं hollow spherical cell का derivation कर रहा हूं तो topic डालिया next topic है हमारा moment of inertia moment of inertia of hollow spherical cell moment of inertia of hollow spherical cell about its diameter about its diameter यानि कि इसका diameter एक axis है और उसके about हमें moment of inertia पता करना है देखे एक hollow spherical cell का मतलब क्या होता है कि sphere तो है लेकिन एकदम hollow है cell है पतला स्फियर है पतली दिवार वाला है जैसे साबुन का बुल्वला है इसी तरीके से जैसे table tennis ball तो बहुत ही पतला है अब अगर हम इसको यहां पर center ले लेते हैं और एक diameter बना देते हैं अगर मैं देखो मैं सेंटर से एक diameter draw कर देता हूं यह diameter है इसके about इसको गुमाया जा रहा है diameter के about इसको गुमाया जा रहा है इस फेरिकल सेल फॉर इस हालो सेरिकला सेल इस बीग रोटेटर आप यह diameter कर रहा है अगर मैं इसको काटना शुरू कर दूँ तो जैसे मालो मैं सब से पहले एक कट यहां लगाता हूं तो यहां पर एक कट यहां लगा रहा हूं है तो इसको मैं कह दूँगा जीरो डिग्री इसको मैं यहाँ पर कह दूँगा 90 डिग्री या प्लस पाई बाई टू 90 डिग्री या नहीं पाई बाई टू इसको मैं यहाँ कह दूँगा एक छोटी सी ring बनेंगे फिर छोटी सी पिर फिर rings काफी सारी rings बनेंगे यह जो कटकर के टुक्टे बनेगे यह ring बनेंगे रिंग बनेंगे अँच्छा अब माल लीजिये यहां पर मैं एक छोटी शी ring ले रहा हूं और यह जो ring है इसका angle यह वाला यह d theta है और यहां से अगर मैं angle measure करता है तो suppose this angle is theta तो यह angle theta है और जो उसका angular breadth है angular चोड़ाई वो मालनो d theta है तो थोड़ा समझने कोसेश करिए कि मैंने यहां से एक ring को काटा है और यह ring की जो है यह चोड़ाई जो है यह d theta है मालनो angular thickness angular thickness क्या है एक कुनट जरा d theta है यह यह angle d theta है तो इसका मलनों यह वाली जो distance आएगी यह r d theta आजाएगी capital r अगर उसकी radius है तो r d theta r को जाएगा correct अच्छा अब सबसे पहले मैं अगर sigma calculate करना चाहता हूं तो देखो sigma is what? sigma is surface mass density surface mass density को हम बोलते है area mass density mass upon the area अगर complete mass capital M है area होगा 4 pi r square sphere का surface area 4 pi r square sphere का surface area होगा अब मैं यह जो छोटी से ring लिया नहीं इसका surface area निकाल लोगा तो देखो d a d a is small surface area small surface area of small ring तो आप देखे मैं d a लिख रहा हूं अगर मैं यह वाली radius capital R है जी पूरी बड़े sphere की radius capital R है सब जगे capital R है इस radius को अगर मैं small r मान लोगा यह वाली चाहिए हाना तो small r मान लोगा तो यह जो ring है इसकी length कितनी होगी 2 pi r हाना तो ring की length होगी 2 pi r तो 2 pi r correct अच्छा यह जो arc है इस arc को हमने पहले ही r d theta बोल दिया है तो मैं इसको capital R d theta बोल देता हूँ अगर हमने इस angle को theta रखा है तो यह small r है यह angle theta होगा पका तो मैं कह दूँगा कि small r अगर मैं यहां से perpendicular drop कर दूँ एक तो यह distance भी small r आएगी यह radius small r आएगी इस ring की वही ring है तो देखे आपका यह जो small r है इसको मैं मोलूँगा small r upon capital R बराबर cos theta यह यह आपके पास में da आगया है 2 pi capital R cos theta into r d theta करें यह आज़ा बता हूँ अब मैं small di ले रहा हूँ di is what di is small moment of inertia small moment of inertia of the small ring of the small ring small ring का moment of inertia का formula बताओ बता देखे small ring का mass dm है dm mass होगा into r उसकी radius है आपको ring का moment of inertia मैंने derive करा दिया है और वो mr square कराया था आप देखो ring का mr square था तो dm into r square आया था dm क्या होता है dm होता है sigma into d a into r square यह आपका di आया है small moment of inertia of small ring correct अब मैं इस di को दुबारा लिख रहा हूँ यहाँ पर तो देखो sigma तो sigma है d a d a आपका वो रहा तो मैं ज़रा d a को लिख रहा हूँ आप लोग चेक करेंगे 2 pi capital r square cos theta d theta sigma into 2 pi capital r square cos theta d theta cos theta d theta आगया अच्छा यह d a आया है बटा d a आया है d a को हम integrate करेंगे तो मैं total i लिख रहा हूँ आप देखना मेरे i लिखने का चरीका क्या है मैं इस i को जो है न कहां लिखो चलो यहीं लिख देते हैं i को मैं लिख रहा हूँ integration d i minus pi by 2 to plus pi by 2 यह आपकी limit है minus pi by 2 से plus pi by 2 आपकी limit है यह आपका i है अब आप देखें कि मैं इस calculation को कर रहा हूँ यहां से मैं d i put करूँगा और फिर limit लगा हूँगा तो मैं देखो इधर कर दे रहा हूँ इसको यहां पर इधर से shift कर देता हूँ तो देखो मैं लिख रहा हूँ यहां पर i equal to integration d i है ना और minus pi by two से plus pi by two यह तो हम पहले ही तैक कर चुके इसके बाद next step में मैं d i की value लिख रहा हूँ उस d i की value को लिखते समय हम बहुत साबधान रहेंगे एकदम एक एक चीज आ जानी चाहिए हमारी तो मैं d i की value वहाँ से लेके आँगा क्या है sigma into 2 pi r square और यह आजाएगा r की power 4 हो जाएगा यह cos cube आजाएगा है ना चलिए देखो जाए रहे हैं यहाँ पर sigma into 2 pi r की power 4 cos cube theta into d theta यह आपका d i आगे है ठीक है बस इसको एक बार है ना confirm कर लो कि कहीं जरासी भी गरवड हो गई ना तो फिर आपकी calculation आएगी नहीं यह द्यान रख लेना result बिलकुल नहीं आएगा result तभी आएगा जब हम एकदम सही सही लिखेंगे चलिए अब मैं sigma की value लिख देता हूँ यहाँ पर sigma है आपका capital M upon 4 pi r square 2 pi को मैं बाहर निकाल देता हूँ r की power 4 को भी हम बाहर निकाल देते हैं और फिर integration आजाएगा हमारा cos cube theta d theta minus pi by 2 plus pi by 2 यह देज़े हमारा यह result आगया अच्छा अब हम इसको ऐसे काड़ देते हैं तो देखना ज़रा i बराबर क्या आगया i बराबर आगया है mr square upon 2 and integration cos cube theta d theta minus pi by 2 to plus pi by 2 यह देखना अब हमारे बस जो answer है उसमें यही एक integration ही खास चीज बच्ची है तो मैं integration कर रहा हूँ बस integration आते ही आपका answer आ जाएगा तो मैं इसको सारे को उधर की तरह ले जाता हूँ और मैं integration कर रहा हूँ है ना बस अब मैं केवल इसी चीज को यह पर focus दूँ cos cube theta d theta देखो जी अब मैं इसका integration कर रहा हूँ आप लोग ज़रा चेक करेंगे मैं इसको लिख रहा हूँ cos square theta cos theta d theta सवाल उपता है ऐसा क्यों किया गया देखिए ऐसा करने का फायदा अभी समझ में आएगा आपको इसको मैं लिख रहा हूँ integration one minus sin square theta into cos theta d theta cos cube theta था इसको cos square theta into cos theta लिख दिया और cos square theta को one minus sin square theta लिख दिया यह cos theta आ गया अब मैं यहाँ पर suppose कर रहा हूँ say sin theta equal to t अगर sin theta को t कह दिया तो बताओ क्या आएगा cos theta d theta differential करो तो आपका dt आ जाएगा मैं अब यहाँ पर value लिख रहा हूँ आपका integration जो आ रहा है न उसकी value आ जाएगी one minus t square और cos theta d theta को मैं dt लिख दे रहा हूँ अब मैं इसे integrate कर रहा हूँ तो मेरे पास इसका integration आ जाएगा t minus t cube upon 3 यह integration आ जाएगा राइट t की जगह अब आप वापस से उठा करके sin theta रगदो बस आपका answer आ गया अब देखिए इस t की जगह मैं लिख रहा हूँ sin theta minus sin cube theta upon 3 हमारी limit थी इसकी minus theta by 2 से plus pi by 2 की limit थी यह plus pi by 2 तक की limit कहां से आई थी कहां से लिखी limit यह देखो यह मैंने पहले ही लगा दिया थी start में यह 0 degree है यह minus pi by 2 है वो plus pi by 2 है तो हमने वहां तक की limit लेती उसको cutting कर देगी राइट चलिए जब यह कर चुके हैं तो बस अब तो आप limit रख दो अपनी और answer आ जाएगा तो मैं सबसे पहले अपनी limit रख रहा हूं यह आपर है ना देखो इमांदारी से आप देखे अपर लिमिट है pi by 2 sin pi by 2 अपर limit इसकी value होती है 1 फिर minus sin minus pi by 2 इसकी value होती है minus 1 एक आपका step आ होता है minus sin minus pi by 2 यानि minus 1 होता है इसका भी cube करोगे तो minus 1 आएगा कुल मिला करके यह आपके पास में आ रहा है 2 minus 2 by 3 2 minus 2 by 3 यानि 4 by 3 आप पर पास कुल मिला के आपके पास integration की value आ चुकी है बस integration की value आ चुकी है उसको आप यहां रख दीजे that will be your answer यह रहा आपका IE है आप IE क इसको करने का एक और छोटा तरीका है वह मैं बता देता हूं कि आपके स्कूल में आपको ऐसे ही करना होगा अगर आता है तो तभी number मिलेंगे वैसे तो खेर जो है ना वह तरीका ज्यादा fantastic है अच्छा तरीका है मैं बताओं कैसे कि जैसे मान लो यह आपके पास में एक बहुत बड़ा hollow sphere है एकदम hollow spherical style है इसका center यह है इसको अगर मैं origin मान लो अगर मैं origin मान लो तो यह आपका origin हो गया जीरो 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 इसके बाद मैं कोई सब यह point ले लेता हूँ कहीं पर sphere पर अब इस point का जो है अगर coordinate x, y, z है x, y, z है तो सोचो अगर यह x axis है अगर यह y axis है और अगर यह z axis है z axis होगी x axis, y axis, z axis तो मैं तीनों axis से इस particle की distance जाऊँगा, देखिए सबसे पहले r x, r x यहनि कि distance of this particle, this point from x axis, तो from x axis से इसकी distance आती है under root y square plus z square, बिल्कुल, r y यह mathematics की बात है साब, इसमें physics का कोई roll नहीं है y axis से जो distance आती है, वो आती है x square plus z square, z axis से जो distance आती है वो आती है under root x square plus y square, correct, यह distances है, अब हम क्या करते हैं कि तीनों axis के about moment of inertia निकाल देते हैं, तो x axis के about moment of inertia, x axis के about जो moment of inertia होती है, वो mass m, small m, मालनो इस particle का mass small m है, इस particle का mass small m है, तो small m into distance का square, r x का square, तो आपके पास में आजाएगा m into y square plus z square, यह आपके पास i x आजया, फिर आपके पास i y आएगा, i y आजया, आपके पास small m into r y square, यानि कि आपके पास ही आजयागा m into x square plus z square, फिर आपके पास i z आजयाएगा, m into r z square, यानि m into x square plus y square आजया, यह तीनों आगया, आपके पास moment of energy है, लेकिन हमारे को तो total चाहिए, सारा चाहिए, अच्छा, एक चीज़ और है, कि जब आप सारे निकालेंगे, तो आपके पास में result के आने वाला है, तीनों equal होंगे, देखिए एक बास बता हूँ, symmetric हैं तीनों, तीनों क्या है, symmetric हैं, अलब अलग अलग नहीं है, अलग अलग नहीं है, तो मैं पता है, किसी एट diameter के लिए निकालना है हमारे को, सब की symmetry हो, सब की symmetry होगी, तो मैं पता हूँ, I कितना आएगा, I आएगा, I average, I average मने, Ix, plus Iy, plus Iz, upon 3, upon 3, अब मैं, यह जो हैं, तीनों यहाँ पर लिख रहा हूँ, तो देखना आप चरह, M को check करो, M को check करो, तो यह आजाएगा, 2x square, plus Y square, plus Z square, 2 times आजाएगा यह, और नीचे आपका 3 है, क्योंकि आपने average लिया है, इसा है ना, कि सारा मास ना तो X axis की तरफ है, ना सारा मास Y axis की तरफ है, ना सारा मास Z axis की तरफ है, तीनों एक्सिस के लिए मास का division, symmetric है, तो हमने उसको, तीनों को जोड़ करके, और हमने क्या किया, तीन का भाग लिए, तो आपके पास में I आ गया, पुरा उसके diameter के लिए, देखें, I बराबर क्या आ गया, आपके पास 2 by 3 M, अब X square, Y square, Z square, इसको क्या कहते हैं, R square, यह एक particle के लिए आया है, this is I1, this is I1, this is moment of inertia for one particle, for one arbitrary particle, अब आप इसका जो है न, वहाँ पर सिग्मा लगा सकते हो, चाहो तो, आप सिग्मा लगा दिए, तो आई बराबर क्या जाएगा, सिग्मा 2 by 3, सिग्मा M, इन्टो R square, यानि कि आपके पास में 2 by 3 M, R square आप चाहो तो यहाँ से भी कर सकते हो, जैसे यहाँ पर आप IX, यहाँ पर सिग्मा लगा सकते हो, यहाँ पर सिग्मा लगा सकते हो, यहाँ पर सिग्मा लगा सकते हो, यह तो मने ऐसे ही आपको बता दिया, कि एक मतलब idea है और कुछ नहीं बाकी कोई खास बात नहीं है है इस तरह से वैसे तो देखो competition exam में तो कभी यह सब चीज़ें प्रूव करने के लिए आती नहीं है स्कूल के अंदर यह लोग दे सकते हैं तो यह hollow sphere वाला प्रूव हमने कर दिया अब हम solid sphere पर आ रहे हैं न देखो moment of inertia of a solid sphere about about its diameter moment of inertia of solid sphere about its diameter अब आप देखिये कि कैसे होगा है यह solid sphere है बना solid sphere यानि कि आप खोगला नहीं है माल पूरा भरा है पूरा सामान भरा हुआ है solid है अब मैं solid sphere के क्या करूंगा छोटे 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 hollow sphere से बनावा है चलो एक hollow sphere की बात कर लेता है हम है न सबसे पहले मैं row निकाल लेता हूं mass density तो capital M upon 4 upon 3 pi r cube इसके इसे volume mass density कहते है अब मैं इसमें से छोटा सा गोला ले रहा हूं जिसकी radius पतला सा गोला बहुत पतला सा गोला जिसकी radius small r है और thickness dr है तो देखिए dm, dm बराबर, dm बराबर बिटा आएगा row into dv, row into dv, row आपके पहले से ही लिख रखा है आपने capital M upon 4 upon 3 pi capital r cube यह आपने लिख रखा है row, dv के आएगा, dv आएगा area into thickness तो 4 pi small r square into dr, यह आपका dv आएगा area, surface area of this small sphere and इसकी thickness dr है, तो volume आजाएगा 4 pi r square dr, यह आपने कर लिया, 4 pi से 4 pi उड़ा हुज रहा, 4 pi से 4 pi उड़ गया है, बाकी देखे dm कितना मज़ा है, dm आपका बचा है, उपर 3 capital M upon r cube है बटा नीचे, और उपर आजया है r square dr, चलिए, यह आपके पास dm आज़ा, अब मैं इसका di निकालूँगा, छोटे वाले sphere का, पतले वाले sphere का, तो di देखो मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर, di, di is, अब देखो एक बात सुनो, यह solid sphere था, हमने काट काट के इसके धेर सारे hollow sphere बना दिये, बहुत पतले-पतले hollow sphere बना दिये, hollow sphere, जो भी थोड़े देर पहले किया था, तो hollow sphere का moment of inertia क्या था, 2 upon 3 mr square, अब यह थोड़े देर पहले प्रूव किया है, उससे पहले भी किया, 2 by 3 mr square, यह प्रूव किया है, तो अब हम इसी प्रूव का वहाँ यूज करेंगे, बस अपक साथ की small r square है, बस, इस formula को हमने काम में ले लिया, 2 by 3 mr square, क्योंकि हम वो प्रूव कर चुके है, जिस चीज को आप प्रूव कर चुके होते हो, उसको आप यूज में ले सकते हो, d i बराबर, अब देखना, 2 by 3, dm को आप इमान दरी से लिखे, 3 capital m upon capital r cube into small r square, यह dm आया है, d i r आया है, d i r आया है, और फिर एक r square और आया, कुल मिलाके मेरे पास में d i i आचुका है, मैं लेख रहा हूँ, देखो, 3 से 3 कट गया है मता, 2 capital m upon r cube into small r की power 4 dr, यह आपका d i i आया है, आप इसको integrate करिए, तो आपके पास में i आजाएगा, 2 m upon r cube, अब आप यह r की power 5 upon 5 ले लो, क्यों, आप जब इसको integrate करेंगे, 0 से लेके capital r तक होगा, r की power 4 है, तो integration r की power 5 आएगा, आप ज़रा इसको solve करिए, यह आपके पास में आजाएगा, 2 of 1, 5 m r square, यह आपका answer है, यह आपका answer है, देखिए, यह आपका solid sphere का moment of inertia आ गया, है न, अब आप अपना formula chart निकालो एक बार, चलिए, सभी बच्चे formula chart निकाले एक बार, देखिए formula chart का page number 2 देखिए, पेज नमर 2 देखो formula chart का, तो जो formula chart का page number 2 है, उसके एकदम last में आ जाओ आप, एकदम last में जाओ, moment of inertia का topic है, moment of inertia के topic में, moment of inertia of the different bodies about geometric axis और central axis और on axis एक ही बात है, रिंग के लिए moment of inertia जो है, उसकी अपनी axis से, जो कि उसकी plane के perpendicular है, MR square हम आपको बता चुके है, रिंग का, रिंग का, रिंग का, रिंग की खास बात है कि, mass is only on the circumference, no mass is in between, दूसरा इन्होंने disc का बताया है, disc को भी हम prove कर चुके हैं, disc की खास बात यह होती है, कि mass जो है, जो उसका material है, disc का, वो पूरे में filled रहता है, तो पूरे में filled रहता है, तो यह कितना आ जाएगा, MR square by 2 आ जाएगा, recording हो रहे हैं कि नहीं, आ चल रही है, यह MR square by 2 आ गया बताया, okay, disc के बाद में यह MR square by 2 आ गया, फिर hollow spherical cell, hollow spherical cell का मतलब जो है, hollow spherical cell का मतलब समझने कोशिश करो, एक दम पतला, एक दम पतला गोला, जिसकी दिवार पतली है, बारीक दिवार है एक दम, साबुन का बुलूला, हवा का बुलूला, और वह क्या बोलते है न, टेबल टेनिस बॉल, प्लास्टिक की बॉल, पतली सी बॉल आती है, आलू का छिल का छिल दो, उसमें से आलू निकाल लो, समझ जो, इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो डामेटर के बाउट आएगा, वो आएगा टू बाई थ्री एमार इस्वायर, होलो इस्परिकल सेल है, अगर रॉड है, और उसके सेंटर से आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है, यह वाली एक्सिस है, तो इसको भी हमने कर दिया था, यह सब हमने प्रूव कर रखा है, यह सब हमने प्रूव कर रखा है, अब कुछ चीजें हैं जो हम प्रूव नहीं करेंगे, तो देखिए क्या बातें करेंगे हम, आगे मैं बात कर रहा हूँ एनूलर डिस्क, एनूलर डिस्क क्या होती है, एनूलर, एनूलर ड एक ऐसी डिस्क जिसके अंदर, अंदर कट लगा हुआ हो, ऐसे कटा हुआ हो यह, सेंटर से काटा हुआ है, इसको एनुलर डिस्क कहते हैं, एनुलर डिस्क में यहां कुछ नहीं होता, no material, खोखला है यहां से, लेकिन यहां पूरे में material भरा हुआ है, R2 तक, इसका अगर 1 स्क्वाइर प्लस R2 स्क्वाइर अपॉन 2, यह moment of inertia आता है इसका, correct, ओके, अब सवाल उठता है, यह आता कैसे, अगर आप जानना चाहते हैं तो बहुत आसान है इसको, जानना कोई बड़ा काम नहीं है, कोई बड़ा काम नहीं है, बहुत आसान कारे है, है ना, आप जानने की इच्छा है तो, कि सर कैसे आया बता दू, मज़ा आ जाएगा थोड़ा सा, है, तो मैं, it will take hardly 3-4 minutes, ज्यादा मिलेगा थाट है, आज चलीए, अनुलर डिस्क हो गया, अब hollow sphere of thick wall, ज्यान दीजिए, hollow sphere, hollow sphere of thick wall, thick wall, thick wall, thick wall का मतला, मोटी दिवार, मोटी दिवार है, hollow sphere of thick wall, मोटी दिवार का खोगला गोला, जब ये मोटी दिवार के खोगले गोले की बात हो रही है, तो देखो जी, ये है, इसका डायमेटर, अंदर की रेडियास जोहरा R1 है, जिसमें कुछ भी material नहीं है, लेकिन बाहर की रेडियास R2 है, जिसके अंदर मोटी दिवार है, इसका moment of inertia आहीं आएगा, 2 by 5, capital M, R2 raise to power 5, minus R1 raise to power 5, upon R2 raise to power 3, minus R1 raise to power 3, ये moment of inertia आएगा, अच्छों ये इसमें नहीं दे रखा, आपके formula chart में, देखें ये formula chart में नहीं दे रखा है, लेकिन आपको सवाल है, बुक्स में काफी सारे सवाल हैं, तो आपको करने होगे, इसका भी अगर आप मेरे को कहोगे, कि सर आया कैसे है, जरा बताओ, तो बहुत छोटा सा काम है, मलब, दो-तिरी इनर्स जाद नहीं लगने वाला, आप भी कर सकते हो चाओ तो, इसको आप एक गोला माल लो, उस गोले का moment of inertia निकालो, उस में से उसको गटा दो, बड़े वाले में सोटा वाला गटा दो, इसमें भी आप ऐसा ही करें, कि बड़े वाले का निकाल ले में, छ पांसवर आजाएगा, बड़ा आसाम बात बताईगे, सुनो, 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 पूरी डिस्क का निकाल दो, पूरी डिस्क, फुल, यहाँ भी material हो, ऐसी डिस्क, उसका निकाला, फिर इसका निकालो, छोटे से का, और उसको उसमें से गटा दो, फुल में से छोटा सा गटा द फुल, भरे हुए का, complete full, even though empty space is full, nothing is free, then you have to get complete result पूरे गा, और फिर उसमें से जो छोटा वाला है, उसको घटा दो, आप का अंसर आ जाएगा, है ना, ओके, तो आप लोग मेरे को, जो है, बोल दीजिएगा, जो हम सेसन में करवा देंगे, solid cylinder का हाँ, यह बात, देखे, solid cylinder क बना रहाँ यहाँ पर, solid cylinder, यह solid cylinder, solid cylinder की यह वाली axis, अब मैं आपको बताओ, solid cylinder सच में क्या होता है, solid cylinder सच में disk होता है, solid cylinder सच में disk होता है, बिल्कुल disk होता है, एक दम पक्का, disk कैसे होता है, आप देखो, 5 रुपे के सिक्के लो, या 10 रुपे के सिक्के लो, खुब सारे, 150 10 rupary के शिक ले लूग अब एक के उपर एक की उपर एक की Actually it Benad prais Aliza Thera can be considered as a Thin Sorry Thick disc mostly different उसी को सॉलेड सिलिंडर कह सकते हो आप तो सॉलेड सिलिंडर का वही आएगा जो डिस्क का था होलो सिलिंडर का क्या आएगा होलो सिलिंडर का वही आएगा जो रिंग का था hollow cylinder बहुत hollow cylinder है साब अगर बहुत hollow cylinder है एक गम पतला जाए like straw straw होती है ना juice पिने की नली juice पिने की नली straw तो आप लोग पीते ही होंगे juice वगर cold drink वगर पीते रहते हो ये hollow sphere होगा hollow sphere is what hollow cylinder hollow cylinder is what hollow cylindrical cell जदा अच्छा है कि हम इसको ऐसे बोलें hollow cylindrical cell क्या बोलें hollow cylindrical cell है ना cell word itself is very important क्योंकि इसका मतलब भी खोखला होता है s-h-e-h cell अब ये जो cell है ना इसका अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी ring मिल करके एक hollow cylinder बन जाती है ring के उपर ring जमाय तो आप है ना बहुत सारी ring ले लो और एक के उपर एक ring जमाते जाएए जमाते जाएए you will get the hollow cylindrical cell आपके पास में आई बराबर क्या जाएगा mr square जाएगा ring वाला formula ही apply होगा ring वाला formula ही apply होगा ठीक चलिए अब देखो square plate की बात करते हैं कि अगर एक square plate है square plate है यह L है यह L है यह L है यह L है इसके center से axis pass on हो रही है और perpendicular to the plane है इसका moment of inertia जो है i बराबर ml square by 6 है अगर आप इसका derivation कहेंगे तो मैं आपको करा दूंगा बट वो lengthy होगा थोड़ा सा मतलब थोड़ा इसमें time लगेगा वैसे ज्यादा लेंदी भी नहीं है हो जायेगा मतलब थोड़ा सा एक बार काट करके और फिर integration करना पड़ेगा बहुत छोटी शी बात है कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं है अगर आप square plate की बात करें वैसे करवाई देंगे जूम से समय है सब छोट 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 चीज़ें है कोई इतना बड़ा time consuming मामला नहीं है आई बराबर आ जाएगा आपका M L square प्लस B square अपॉन 12 यह आपका आएगा अब ने को एक बात सुनों अगर यहाँ पर आप एक थोड़ा सा enjoy करना चाते हैं चीज़ों को तो मैंने लिखा M L square plus B square upon 12 बड़ा यह square है और यह क्या है rectangle है अब यह rectangle है इसका L और B है square का L और L है यानि square के लिए L बराबर B है तो आप ज़रा यहाँ पर L बराबर B रख दो बी की जगा L लिखो देखो आपका यह answer है जाएगा आगया रहा आगया विल्कॉर अच्छा चलिए एक चीज़ आपको और बता देते हैं कि अगर मान लीजिए आपके पास में कोई triangle है और triangle की इस वाली axis के अबाउट मोमेंट अब इनर्शे निकालना है आपको यह वाली और triangle की height दे रखिए और हमें hypotenuse के अबाउट moment of inertia से लेना है मालो मलब longest axis के अबाउट longest line के अबाउट तो वह mh square by 6 आता है ठीक है यह आपको कभी-कभी जरुत पड़ जाती है कभी-कभी इसके बाद में देखे two theorems of moment of inertia इन दोनों theorem को मैं prove करूँगा दोनों theorem को मैं prove करू हम अगले lecture में करेंगे क्योंकि prove में थोड़ा सा time लगेगा तो मैं दो theorems of moment of inertia समझा तो आज ही देता हूँ जिससे आप लोग आगे questions करना शुरू कर दें तो देखे two important theorems, two theorems, two theorems, two theorems होती है चाहिए, two theorems of moment of inertia, देखे by using, by using, by using two theorems of moment of inertia, we can calculate, we can determine, we can determine or we can find, we can determine or find. by using two theorems of moment of inertia, we can determine or find, the moment of inertia, moment of inertia of any body, of any body, about any axis, about any axis. तो आप ध्यान दीजे, by using two theorems of moment of inertia, we can determine or find, the moment of inertia of any body, about any axis. आप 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 दो theorem को यूज लेने की पहली condition है कि आपको moment of inertia central axis के about पहले से पता होना चाहिए कुल मिला के कहने का आर्थ ये है कि if if you already know if you if you already know the moment of inertia moment of inertia of a body body about its central axis about its central axis then then you can you can find find its moment of inertia its moment of inertia about any axis about any axis about any axis by using by using two theorems देखो जी हम आपको दो थ्योरम पढ़ाएंगे moment of inertia की उन दोनों थ्योरम का यूज करके आप किसी भी body की किसी भी axis के about moment of inertia निकाल सकते हैं लेकिन लेकिन उसके इसके पर इसके आपको बही हैं लेकिन उसके लिए सबसे जरूरी जरूरी कंडिशन है कि central axis के moment of inertia आपको पहले से पता होने चाहिए देखो ये वाला central axis है, पता है आपको, क्या है ये, rectangle, central axis का पता है, आपने पता लगा लिया, या मैंने बता दिया, जो भी है, इसकी central axis पता है, इसकी central axis, अगर आपको central axis का knowledge है, then you can do anything, anything, बस आपको दो थ्योरम जो है न, आनी चाहिए, फिर आप सब निकाल दोगे है, तो देखो और और देखिए, ये सब central axis के moment of inertia, आपको पहले से पता है, लिस्ट बनी हुई है, आपके formula chart में, last में देख लो, हाँ, अगर आपको central axis का moment of inertia पता नहीं है, तो फिर ये दोनों थ्योरम बेकार है, किसी काम की नहीं है, फिर तो wastage हो गए ये दोनों थ्योरम, तो आपके ये दो थ्योरम से मैं पढ़ाऊँगा आपको, और ये दोनों थ्योरम जोरदार होती है, आप moment of inertia निकाल सकते हैं, इन दोनों थ्योरम के लावा, तो देखिए, महला अब यूज ले करके, तो सबसे पहली थ्योरम है, first, first theorem, theorem of perpendicular axis, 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 देखिए, जब theorem of perpendicular axis की मैं बात करता हूँ, तो सबसे पहले मैं ये कहता हूँ, कि this theorem, this theorem, this theorem, is applicable, this theorem is applicable, only for, this theorem is applicable, only for, only for, only for, co-planner bodies, this theorem is applicable, only for co-planner bodies, के वल, co-planner bodies के लिए ही, ये theorem apply हो सकती है, correct, okay, यानि, co-planner bodies के लिए ही, ये theorem apply होगी, co-planner bodies क्या होती है, मैं बताता हूँ, co-planner bodies, ring, apply होगी, this, apply होगी, कोई भी plate, कोई भी plate हो, apply होगी, मलब plane के अंदर हो body, लेकिन, अगर मालो आप इसको sphere पर apply करना चाहें, तो, नहीं होगी, गलत हो जाएगी, आप इसको cylinder पर apply करना चाहें, तो, नहीं होगी, गलत हो जाएगी, है न, कोण पर apply करना चाहें, तो भी ये theorem apply नहीं होगी, कौन के लिए मैं एक छोटी शी बात आपको बता दो कौन के लिए एक छोटी शी बात हम आपको बता देते हैं क्योंकि सब के लिए बता चुके तो कौन को ही क्यों छोड़ों यह लो जी अगर यह कौन है अगर यह कौन है और इस कौन का मोमेंट ओफ इनर्शिया मैं इसकी इस एक्सिस के बाउट निकालूं तो सेंटरल एक्सिस के बाउट इसका मोमेंट अपको इनर्षी आता है 3 by 10 MR स्क्वाइड 3 by 10 MR स्क्वाइड आता है इसका यह भी कोई ज्यादा मुश्किल काम नहीं है अगर आप कहेंगे तो मैं आपको जूम सेंट में डेराइव करेंगा इसकी यह वाली रेडियस आर है बस अका ओके लेकिन कोन के लिए जो है ना थियोरम नहीं लेगेगी यानि कि अगर आपको परपेंडिकुलर थियोरम का यूज लेना है तो आपको यह तैय करना पड़ेगा कि बोडी सुड भी इन ए प्लेन प्लेनर बोडी होनी चाहिए यानि 3 डैमेंशनल बोडी नहीं होनी तो देखिए थियोरम आपको परपेंडिकुलर 2D बोडी के लिए applied होगी बेटा टूदैमेंशनल बोडी एक प्लेन के अंदर रखी जा सकती है 3D के लिए applied नहीं होगी जो volume होता है जिस बोडी में उसके लिए यह थियोरम applied नहीं होगी तो कभी कर मत देना है ना यस चलिए मैं आपको यह theorem का statement बढ़ा देता हूँ statement बटाता हूँ देखो as per according to according to the according to theorem of perpendicular axis घान दो according to theorem of perpendicular axis this sum of this sum of moment of inertia देखो the sum of moment of inertia inertia of a co-planar body of a co-planar body about about its two mutually perpendicular axis about its two mutually perpendicular axis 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 lying in the plane lying in its plane lying in its plane will be equal to will be equal to the moment of inertia about the third axis about the third axis third axis third axis perpendicular to the plane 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 and and passing through the passing through the through the common passing through the common point of intersection common point of intersection of the three mutually perpendicular axis देखो थोड़ा साइस को, axis के words को समझे three mutually perpendicular axis sum of moment of inertias of coplanar body about two mutually perpendicular axis lying in its plane will be equal to the moment of inertia about the third axis third axis perpendicular to the plane perpendicular to the plane and passing through the common point of intersection of the three mutually perpendicular axis ये आपका statement अब इस statement को मैं आपको explain करता हूँ डाग्राम बना करके word to word लेंगे हम statement को बिल्कुए देखे, मैं एक body ले रहा हूँ और body मैं कैसी भी ले सकता हूँ ring, disc, plate, कोई भी तरह की plate हो लेकिन two-dimensional ही होनी चाहिए, three-dimensional नहीं होनी चाहिए मालो ये एक plate ऐसा, plate होने का मतलब है कि इसकी thickness zero है, thickness नहीं है, thickness नहीं है, क्योंकि thickness हो गई जब तो फिर problem होगी ना फिर तो three-dimensional हो गई body, two-dimensional body की बात कर रहे हैं, मालो कि इस body का ये कोई point है, कोई तो point हो गई, किसी भी point से ले सकते हैं, किसी भी point से, कोई नियम नहीं है, आपके मन में जाती जिस point से लो, right, अब मैं इस body के plane के अंदर two axis draw कर देता हूँ, एक x axis draw कर देता हूँ, देखें मैं x axis draw कर रहा हूँ, x axis, और मैं y axis draw कर रहा हूँ, चीक अपना, y axis, ये x axis है, और ये y axis है, ये y axis है, और ये z axis है, और ये z axis है, correct, z axis इधर है, z axis इधर है, correct, अब देखो, i x, i x, i y, and i z, are the moment of inertia, about x, y, and z axis respectively, x axis के लिए moment of inertia आप i x माल लीजिए, y axis के लिए moment of inertia आप i y माल लीजिए, z axis के लिए moment of inertia आप i z माल लीजिए, correct, as for the statement of theorem, क्या है, मैं statement पढ़ रहा हूँ, क्या, sum of the moment of inertia, sum, sum, sum यानि, plus, plus, yellow j, plus, sum of the moment of inertia, of a body, of a coplanar body, of a coplanar body, about its two mutually perpendicular axis lying in its plane, तो i x plus i y, it is equal to i z, ये आपका statement होगा, सन्ये, फिर से मैं पढ़ रहा हूँ, sum of the, sum of the moment of inertia of a coplanar body, about two mutually perpendicular axis, lying in a plane, lying in its plane, will be equal to the moment of inertia of the third axis, which is perpendicular to the plane, देखिया आप, तो i x plus i y, बराबर i z, this is the theorem of perpendicular axis, अगर आप statement पकड़ेंगे, तो एकदम यही statement है, word to word, आप statement चेक करिए पूरा, देखो, हाना, the sum, sum, of moment of inertia of a coplanar body, about its two mutually perpendicular axis, x and y, x and y, lying in its plane, will be equal to the moment of inertia about the third axis, perpendicular to the plane, and passing through the common point of intersection of the three mutually perpendicular axis, हाना, तो यह आपके पास में आएगा, i x, i y, i z, यह तीनों है, और इस तरीके से आपका आएगा, अच्छा, एचीज और है, कई बार question जो आता है, वो इतना simple, सीधा-साधा नहीं आता, वो जानभूज करके टेडा-मिडा कर देता है, तो उसमें आपको बिल्कुल भी चिंता करने की जर्रत नहीं होती, जैसे एक बार डाइग्राम बना हुआ है, एक्जाम के बदर, पर्पेंडिगुल एक्सिस थे और अब का, पता है, ऐसा उन्हें कोई बाडी बना रखी थी, और कहा रखा था, इस बाडी इस कोप्लेनर बाडी, और उन्हें ने एक्स एक्सिस ऐसे बनाई, और य हैक्सिस यहां बना दी, पर्पेंडिगुल बना जी, तो अब ज्योने अच्छा कोई भी कहीं भी बना सकते हैं, यह कोई रूल नहीं है, लेकिन होना पर्पेंडिगुल चाहिए, मुच्रिडिगुलर तो होना ही चाहिए, आप यहां से इसके साथ perpendicular बनाएगे यह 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 बना दिया है अब जैड आपका यहां है जैड आपका perpendicular है तो क्या इसके लिए form of perpendicular axis अप्लाई होगी तो yes IZ equal to IX plus IY होगी अप्लाईगी यह यह इसके लिए कोई ऐसा नहीं है कि आपकी जो axis है वो किसी particular set के अंदर हो ना बस condition क्या है condition यह है कि दो axis जो है वो mutually perpendicular होनी चाहिए plane के अंदर होनी चाहिए और तीसरी axis plane के perpendicular होनी चाहिए और तीनों जो axis है उनका point of intersection सेम होना चाहिए common point of intersection यह जरूरी चीज़ें है बस बाकी theorem apply होगी हर case में ठीक तो इस theorem को आप कभी भी sphere के लिए apply नहीं करेंगे कभी भी cylinder के लिए apply नहीं करेंगे कभी भी cone के लिए apply नहीं करेंगे कभी cube के लिए apply नहीं करेंगे ऐसी कोई भी body के लिए apply नहीं करेंगे जिसके अंदर volume हो जिसके अंदर thickness हो उसके लिए apply नहीं करेंगे 3D body के लिए apply नहीं करेंगे इस theorem को आपके अब 2D body के लिए ही apply करेंगे चलिए अब हम बात करते हैं आगे parallel axis theorem parallel axis theorem देखे parallel axis theorem जो है न this theorem is applicable for all kinds of material this for all all cases this theorem is applicable applicable for all cases for all types of body हाँ जी यानि कैसी भी body हो इसके लिए apply होगी यानि इसमें कोई condition नहीं है co-planner वाली condition नहीं है अब आपकी चाहे co-planner हो तो भी apply होगी non-co-planner हो तो भी apply होगी solid sphere हो तो भी hollow sphere हो तो भी यानि कोई issue है जी नहीं फिक है तो यह हमेशा ही apply होगी यह theorem क्या है यह theorem में बता रहा हो आपको है ना देखिए theorem का statement सुनिया according to theorem of parallel axis इस theorem के according है ना तो according to parallel axis theorem according to parallel axis theorem parallel axis theorem according to parallel axis theorem the moment of inertia the moment of inertia of anybody the moment of inertia of anybody about any axis देओ कितना general जा रहा है the moment of inertia of anybody about any axis about any axis will be will be equal to equal to the sum of sum of it's moment of inertia it's moment of inertia about about central parallel axis about central parallel axis and and multiplication of multiplication of multiplication of multiplication of mass and the square square of the distance of the distance between between the between the two parallel axis and parallel axis and the according to parallel axis theorem the moment of inertia of anybody about any axis कोई भी body हो कोई भी axis हो will be equal to the sum of its moment of inertia about central axis central parallel axis central axis नहीं central parallel axis यहनि center भी हो parallel भी हो उस axis से है थोरम को जो है mathematical term में लिख रहा हूँ माल लिजिए यह कोई body है होगी जी कोई body हमें क्या लगए हमें थोरम explain करने से मतलब है अब देखो बटा body है तो निश्यत रूप से इसका कोई निश्य center भी होगा center of mass तो होगा तो देखो यह body है तो साहब इसका center ज़रू होगा यह पक्का मानके ज़रू होगा पक्का center होगया अब मान लिजिए कि यह कोई axis है any axis now I want moment of inertia of this body about this axis about this axis यह आई यह यह क्या है आई यह यह आई यह और यह क्या है C है इसके parallel बनानी है axis यह यह दोनो parallel axis होनी चाहिए और यह इनके बीच की distance है parallel axis के बीच की distance भी होगी साहब कुछ यह जो central axis है इसका moment of inertia हम C मान लेते हैं क्या मान लेते हैं C मान लेते हैं यह इसका तो पहले से हमको पता होता है हमेशा पता होता है पता है जभी हम कर पाएंगे नहीं पता है तो हम कुछ भी नहीं कर पाएंगे तो चलिए अब हमारा क्या statement है उसको पढ़िए moment of inertia of anybody about any axis moment of inertia of anybody about any axis is equal to is equal to sum of sum of moment of inertia of the body about the central parallel axis central parallel axis यह आईसी and mass into d square distance square mass multiplied by distance square इसके बराबर होता है तो this is your फ्योर ठीक है yes moment of inertia of anybody about any axis is equal to sum of the moment of inertia about the central parallel axis and multiplication of the mass and square of the distance between the parallel axis हो गया आपका यह आपकी दोनो theorem हो गई अब अगली lecture में हम इन दोनो theorem को प्रूब करेंगे और इनकी application के बारे में बातें करेंगे ठीक है चलिए आज की नमस्ते झाल झाल